तो स्वागत है आप सभी का ग्यापन एकेडमी के इस नय और लेटेस्ट वीडियो में आज के इस वीडियो में हम लोग उर्दू कवायत को पढ़ने वाले हैं यानि कि उर्दू ग्रामर और बहुत ही ज़्यदा इंट्रेस्टिंग मस्त और जबरदस्त ये टॉपिक है और ब इसम नक्रा को इंग्लिश में कहा जाता है common noun और हिंदी में कहते हैं जाती वाचक संगया यानि कि जिस नाम से पूरी जाती का बोध हो एक common यान की सधारन नाम को कहते हैं इसम नक्रा जैसे कि मैं अगर बोलू कि मैं शहर जा रही हूं तो शहर में तो तभी शहर आ तो शहर एक ऐसा नाम है जिससे पूरी जाती का बोध हो रहा है तो शहर इस नाम को इस इसम को क्या बोलेंगे इसम नक्रा बोलेंगे ठीक है तो वह नाम जिससे सधारन नाम को जिससे पूरी जाती का बोध हो उसको कहते हैं इसम नक्रा जाती वाचक संगया हिंदी में ठीक है तो आज के इस वीडियो में हम लोग इसमें लेख की किस्मों को यानि की टाइपiko समझने वाल है कि कितने होते है इस लगे की तो धयान में रखिए-गा इस लकिरा के पांच कितने टाइप 5 पहला इसमें मुस叉खर दूसरा इसमें मुकबर तिसरा इसमें आला और चोथा इसमें सौथ पाचवा इसमें जर्फ यह पांच टाइप होता है बहुत ही ज़्यादा इंट्रस्टिंग है यह पांच टॉपिक मतलब मज़ा आ जाएगा आप लोग को तो चलिए आज के इस वीडियो को पड़वर स्टार्ट करते हैं और पांच टाइ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजेगा ताकि मेरी रोज आने वाली और वीडियो का आप तक सबसे पहले पहुचे सबसे पहले समझते हैं इसमें मुसक्गर किसे कहते हैं देखिए मुसक्गर का मानी होता है छोटा किया हुआ यानि कि जिस न आप को कहते हैं इसमें मुसक्गर यान कि वह इस मिनक जिस नाम से छोटापन जाहिर हो जैसे is बागीचा बागीचा बोला जाए तो लगेगा ना कि बागीचा जो है ना बाग से छोटा है तो बागीचा से छोटापन जाहिर हो रहा है छोटा होना पता चल रहा है तो बागीचा इस नाम इस लवज को क्या बोलेंगे इसमें मुसगर बोलेंगे और जो कि इसमें मुसगर इसमें नकरा का ही एक टाइप एक किस्म है ठीक है उसी तरह है देगची देग के जगा देगची बोला जाएगा तो पता चलेगा कि हाँ देगची जो है ना देग से छोटा है देग तो बहुत बड़ा होता है देग तो आप लोग देखे होंगे देग से छोटा देगची तो तो ये सब छुटापन जाहिर है तो इस तरह के लवज को क्या बोलेंगे इसमें सग्डर बोलेंगे तरह दरीचा मुसगर हो जाएगा पगड़ के जगा पगड़ी बोला जाए तो पगड़ी से पता चल रहा है कि छोटा पगड़ी और राज़िस्थान में पता नहीं कहां इ पहनते हैं तो वो हो गया पगड़ जो की बहुत बड़ा-बड़ा होता है लेकिन पगड़ से छोटा होता है पगड़ी तो पगड़ी क्या हो गया इसमें मसगर हो गया वगर वगर जिस नाम से छोटापन जाहिर हो उसको आप लोग बिना मिलब सोचे समझे इसमें मसगर टिक किशा है इस में तो कोई शक ही नहीं है इस किस तरह से पूछा जाता है यह फिक भी बता दे रही हूं मैं और फिर वागार को conce 국a कोई देगा लवश बागिचा दे सकता है देख्ची दे सकता है और आप लोग को टिक करना रहता है कि कौन सा लव्स इसमें मुसंगर है तो इस तरह से अगर आप लोग के एकजाम में कोशन पूछे तो आप लोग एकदम 100% करेक्ट बना कराईएगा ठीक है दूसरा देखिए इसमें मुकबर किसे कहते हैं इसम की बाग बागीचा की जगा बाग बोला जाए तो पता चलेगा की बाग क्या है बागीचा से बड़ा है तो बाग हो जाएगा इसमें मुकबर देख से पता चले कि हां बड़ा वाला देख है ठीक है देख हो जाएगा इसमें मुकबर हथाओरी की जगा हथाओरा बोला शोपड़ा रहेगा रहेगा जोपड़ी के जहाड़ हो बहुत badan ना यह this हो जाएगा न हुआ है इसमें मुकबर हो जाएगा और बात humanity इसमें मुसगर ठीक है वगर वगर बहुत चारे नाम है जिससे बड़ापन जाहिर होता है तो उसको बोल देंगे इसमें मुकबर और ध्यान में रखिएगा अगर कोई भी कोशन इस टॉपिक से आप लोग के एकजाम में पूछे चाहे टेंथ क्लास हो ये फिर ट्वेल्ट क् पॉइंट डीपली जाकर मैं आप लोग को समझाते चल रही हूं एक एक करके ठीक है आगे देखिए तीसरा है इसमें आला इसमें आला उस इसम को कहते हैं उस नाम को कहते हैं जिससे ओजार या फिर हथियार का होना पता चले यानि की ओजार या फिर हथियार के नाम को हम ल अभिके शेती के लिए विउज कर सकते हैं और सबजी काटनी के लिए भी तो या बोल सकते हैं नहीं तो हथयार ही रहें क्या हो जायेगा इसम्याला क्योंकि इससे और ये फिर हतियार का पता चल रहा है तल्वार क्या है बंदुक क्या है थर्माम mm इसे पता चलेगा कि यहां यहां तो कोई आउजार है नहीं तो हथियारे तो यह या फिर ऑतियार के नाम को इसमें आला कहते हैं उसके बाद है इसमें सौथ buttons कहते हैं किसी भी चीज या पिर JUST हैं आवाज के नाम को कोई पी चीजह का नाम जैसे की innovative नाम है यह पिर जानदार का नाम किसी भी जीव जनतु का मियाूं इसमें सौथ कहते हैं उसके बास्ट पांचवा इसमें जर्फ इसमें जर्फ कहते हैं जगह या फिर वक्त के नाम को कोई भी जगह या फिर वक्त के नाम को कहते हैं इसमें जर्फ जैसे की घर घर जगह का नाम ही है ना तो घर को बोल देंगे इसमें जर्फ मदर्सा ये भी जगह का नाम है मदर्सा हो जाएगा इसमें जर्फ मस्जिद स्कूल ये सब क्या हो मका कहते हैं जगा के नाम को ठीक है यानि कि स्कूल घर मदर्शा मस्जिद यह सब क्या हो जाएगा यह सब इसमें जर्फ मका हो जाएगा लेकिन इसमें जर्फ जमा कहते हैं वक्त के नाम को तो यह सुबा दो पहर शाम यह सब क्या हो जाएगा यह सब हो जाएगा इसमें जर् टाइप एकदम डीपली आप लोगो समझ में आया होगा कोई भी कम्फीजन हो कमेंड में लिख कर बता दीजेगा और बाकि आज कि इस वीडियो में जो कुछ भी समझाई अगर समय में आया है तो वुडियो को लाइक तो बनता है फड़ावट लाइक करें और कमेंड में स्क्रीन शॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है ले लिजे फड़ा पर स्क्रीन शॉट तो चलिए आज किस वीडियो को यहीं पर इंड करते हैं जाते जाते एक और बात मैं आप लोगों से बताना चाहूंगी कि अगर आप लोग चैनल पर नए नए आई हुए हैं मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बिल् और खुदा हाफीज